हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू शिवालेर्णिंग फॉर मोर अपडेट्स यू लोग इंट वर वेबसाइट www.shivalearning.in फ्रेंट्स इस वीडियो में मेरे पास गूद न्यूज है नीट के स्टुडेंट्स के लिए जन्होंने नीट यूजी 2018 का एक्जाम दिया था और उन्होंने वो पास कर लिया था तो उनके लिए गूद न्यूज यह है कि अगर वो कुछ स्टुडेंट्स ऐसे होते हैं जो छोड़ देते हैं उसके बाद अगर वो नीट यूजी 2018 में पास हो गए थे मिनिमम मार्क्स उन्होंने अचीव कर लिये थे तो वो भी एच एमस कोर्स में एडमिशन के लिए एलिजिबल है और जो उसका अकैडमी के रहे हो 2018 से 2019 है यह सुप्रीम कोट ने यह आदिश दिया है तो मेरे पास एक आर्टीकल है चलिए इसको पढ़ते हैं और इसमें क्या लिख है मैं आपको बताता हूं और वीडियो शुरू करने से पहले आप से रिक्ष्ट अगर आप हमारे चैनल प बीच में स्कॉर्स फॉर्ड अकैडमी के रहे हैं तो गाइस सुप्रीम कोट ने यह जज्जमेंट दी है कि नीट यूजी 2018 में मिनिमम मांक्स स्कॉर करने वाले हर कैंडिडेट्स जो भी कैंडिडेट्स सारे वो एलिजिबल हैं बीच में स्कॉर्स के फर्स्ट यर मैडिश के लिए 2018-2019 तो आपको बता दू इसमें आगे लिखा हुआ है कि जो एलिजिबलेटी क्राइटीरिया था वो बार बार चेंज होता गया फर्वरी 2018 में चेंज हुआ था दैन उसके बाद जो भी इसमें रूस आये थे और जून 2018 में भी इसमें चेंजिस करे गए थे और इसक इसके और extend होके 20 December होई थी बट मैं आपको बता दू अभी जो फाइनल जज्जमेंट आई है उसके according आपके पास 15 February 2019 तक का टाइम है गर आपने उसमें सेक्यूर कर लिये थे marks तो आप उसमें eligible हो बट इसमें बता दू जो unreserve category है उसमें 50% marks होना जरूरी है और जो reserve category है उनक आप से vacant seats है उसमें उन्हें admission दिया जाएगा तो वाइज होप आपको समझ आगया हुआ कि क्या है आप मैं इस लिंक इस आर्टिकल की लिंक भी description में दे दूँगा आप उसको वहां से पूरा दंग से पढ़ सकते हैं तो वैज इस वीडियो में इतना ही ऐसी regular updates के लिए हमार अजिए से लिंक हैं रह जाएगा पी पन्हें आप है तो वने इस संगो समझ आर्टिकल के लिए।